हाई प्रेंग्स मैं हुँ कल्तना स्वागत है आपका हमारे चैनल कल्तना ओलिन वनपर आज मैं आपको हेर मास्क बना कर दिखा रही हूँ जो आपके हेरस को लंबा करेगा साथ हे आपके डेंडर्फ को भी दूर करेगा और आपके बालों में जैसे ड्राइनस हो जाती है उसक को बनाते हैं इस मास्क को बनाने के लिए सबसे पहले हम ले लेंगे कोकोनट ओई आप कोई भी कोकोनट और यूज कर सकते हैं बट वो शुद्ध होना चाहिए यह बहुत शुद्ध है और यह मैं यूज कर रही हूँ बहुत अच्छी कम्पनी का यह आईल होता है यह आपके बालों को बहुत अच्छा करता है साथ ही यह लाइट होता है आपके बालों के लिए काला करता है आपके बालों को कोकोनेट और साथ ही मैं इसमें दूसरी चीज यूज कर रही हूँ अरंडी का तेल इसली अविलेबल होता है मार्किट में आपको इसली मिल जाता है और यह बालों को, अगर हम इन दोनों को मिला कर एक मास्क बनाते हैं, तो वो आपके बालों को काला करता है, घहना करता है, साथ ही आपके गंजा पन भी दूर करता है, तो आएए इसको बनाते हैं, देखते हैं कैसे इसको बनाना है, सिंपल एक कटोरी ले ले लेंगे आप, और उसमे आप एक चमज के करीब अरेंडी का तिल निकाल लेंगे अब इसमें आप दो चमज के करीब कोकोनट ओयल मिक्स करेंगे अरेंडी को होता है तो आप इसमें अपनी सुवधा के अनुसार भी इसमें आप इसमें कॉकोनट और मिला सकते हैं इसको अछे से आप मिक्स करेंगे तो इसका इसमें जाता ही अपके बालों में यह इदिली फैल जाएगा और लग जाएगा तो आएए इसको हम लगा अब आप इस तेल को अपने स्केल्प पर अप्लाई करेंगे अप्लाई करने के लिए आपको फिंगर्स की टिप्स पे ओल लेना है और अपने स्केल्प पर लगाना है हलके हाथ से आप अपने स्केल्प पर इस तरहीके से मसाज करेंगे ऐसे ही अब दूसरे शेशन में आप इस तेल को अपलाए करेंगे आपको तेल फिंगर की इन टिफ्स से ही लगाना है बहुत जादा रगड़ना नहीं है आपके बालों को तो आगर बाला आप रगड़ते हैं तो बहुत जादा टूपने शुरू हो जाते हैं अब बहुत जादा एसे करने की बिजरूद नहीं है क्योंकि यह तेल इतना ओईली हो जाता है कि इजी आपके बालों में तुद ही अगर इसको पूरा नात आप रखते हैं तो इसली आपके बालों में पैल जाता है अच्छे से इसको अप्लाइ कर लेंगे हम हलके हाथ से आप मसाज करेंगे इतनी तेल आप सर में मसाज करेंगी जितना यह आपकी जुड़ों में जा सकें आपके सर में अच्छे से मिल सकें अगर आपकी जैसे आपका गंजापन शुरू हो गया है अगर आप इस तेल को रेगुलर यूस कर लेते हैं तो आपका गंजापन भी दूर होता है साथ ही आपके जो बाल जड़ने लग गए हैं वो भी कम हो जाते हैं तो इसको अच्छे से मैं अप्लाइ कर लोंगी अपने अच्छी से अप्लाइ करके पूरे सर में इसको आप छोड देंगे और पूरी रात इसको अपने सर में लगा रहने देंगे और उसके बाद आप सुभा किसी भी माइल्ड शैंपू से अपने हेर को गौश कर लेंगे I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा पसंद आया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को जादा से जादा शेयर करें हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और जुड़े रहे हमारे चैनल कल्पना अलिन वन के साथ